जय माता दी फ्रेंड्स, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो हो चुके हैं नवरात्रों की शुरुआत। तो सुबह का मैंने अपना डेली रूटीन का काम फिनिश किया। इसके बाद मैंने माता रानी की पूजा करी, उनसे आशीर्वाद लेके मैं चली आप लोगों के लिए सुपर टेस्टी लड्डू बनाने chane ki daal के। जी हाँ दोस्तों, बस एक कटोरी chane ki daal को हमें दो घंटे भिगोना है। इसके बाद हम इसका दरदरा सा पेस्ट कर लेंगे। अब लड्डू का नाम आता है तो ऐसा लगता है कि यार बहुत घी के होंगे। जी नहीं, ये बिल्कुल भी घी के ज़्यादा लड्डू नहीं है। मुश्किल से इसमें आधा कप घी लगेगा। और इसके बाद जो इसका पेस्ट बनाए इसके हम ऐसे थिक से बिस्किट बना लेंगे, जिससे कि ये जब हम इन्हें फ्राई करेंगे ना तो ये टूटे ना। अब इसके हम सारे के बिस्किट बना के इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप जैसे इन्हें कढ़ाई में डालेंगे तो तुरंत मत चलाना, क्योंकि ये थोड़ा चिपक जाते हैं, तो थोड़ा फ्राई हो जाएंगे दो चार सेकंड के बाद। उसके बाद हिलाना इन्हें। इसके बाद हम अपने सारे बिस्किट फ्राई करके निकाल लेंगे। और इनका कलर देखिए, ऐसे मतलब गोल्डन कलर हो जाना चाहिए, ऐसे ये भुन जाने चाहिए कि कच्चे ना रहे अंदर से। तो इनका ना टेस्ट बहुत अच्छा है। तो देखिए कितना कम घी लगा है इनमें, बस ये फ्राई हुए हैं तो मुश्किल से अगर लगा भी होगा तो आधा ही कप घी लगा होगा। तो बहुत ही टेस्टी लड्डू बनेंगे। अब ये इनके पीसेस करके हम इन्हें भी बारीक पीस लेंगे, इनका एक पाउडर सा बन जाएगा फिर पीस के। और जो हमने घी में फ्राई किए ना, उसका तो टेस्ट सुपर आता है। जब से मैं ये रेसिपी मैंने सीखी है ना बनानी, मैंने मार्केट से लड्डू मंगाने ही बंद कर दिए। ये इतनी टेस्टी रेसिपी है। और आप जैसे बेसन के लड्डू बनाते हैं उनमें बहुत घी होता है, पर आप ये ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अच्छे होते हैं। और इसके लिए हमने अब एक कटोरी पानी लिया है, एक कटोरी चीनी ली है। इसकी हम चाशनी बना लेंगे। इसकी बिना तार वाली चाशनी बनती है। और इसमें हम थोड़ा कलर के लिए फूड कलर डाल देंगे, जिससे अच्छा कलर आ जाए लड्डुओं में। और थोड़ा इलायची पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। और जैसे कि हम और कोई भी लड्डू बनाते हैं तो उसमें हमें मावा डालना पड़ता है या फिर उसमें घी ज़्यादा डालना पड़ता है, पर इसमें ना तो मावा पड़ा है और ना ज़्यादा घी है। तो इसलिए आपका ज़्यादा इससे ये नहीं होगा कि आपने लड्डू खा लिए हैं भाई मोटे हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और ज़रूर से ट्राई करना। इन्हें अभी festival आ रहे हैं तो festival में तो इतनी मिठाइयाँ बनती है, तो इन्हें ज़रूर ट्राई करना। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब <laughs> ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग वीडियो तो देख लेते हो पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसी सुपर टेस्टी वीडियोस अब आती रहेंगी इस चैनल पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। आपकी एक सब्सक्राइबर से ना सच में बहुत खुशी मिलती है। चलो अब लड्डू बना लेते हैं इसके। तो जब ये पूरा थिक हो जाएगा इसका पेस्ट, तो इसके बाद ठंडा करके हम इसके लड्डू बना लेंगे। अगर आपसे गोल शेप नहीं आती है ना तो कटोरी में थोड़ा घी लगा के ऐसे गोल गोल घुमा दीजिए, बहुत ही अच्छी शेप आ जाएगी। इसके बाद हमारे सारे लड्डू तैयार हो जाएंगे। तो खाइए, एंजॉय करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you so much.